हेलो फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो आपके गुलमोहर बुक के the visitor chapter का introduction वीडियो है। अगर आप लोगों को the visitor chapter अच्छे से समझना है तो उसके लिए पहले आप लोगों को ये छोटी सी वीडियो अच्छे से देखनी होगी। तो शुरू करें। ये चैप्टर पास्ट में हुए वर्ल्ड वॉर सेकेंड पे बेस्ड है। वर्ल्ड वॉर सेकेंड के बारे में आप लोगों ने अपने हिस्ट्री में पढ़ा होगा और नहीं भी पढ़ा होगा तो पढ़ ही लोगे। तो वर्ल्ड वॉर सेकेंड का टाइम पीरियड था 1939 टू 1945। वर्ल्ड वॉर मतलब नाम से ही लग रहा है कुछ बहुत बड़ा युद्ध होगा। बिल्कुल। तो इस वॉर में जितने भी कंट्रीज थे या फिर जिन कंट्रीज के बीच में युद्ध हो रहा था वो मेनली दो पार्ट्स में बटे हुए थे। पहला था अलाइड पावर और दूसरा एक्सिस पावर। अलाइड पावर्स में मेनली तीन कंट्रीज थे, ग्रेट ब्रिटेन, यूएसए और सोवियत यूनियन। एक्सिस पावर में भी तीन कंट्रीज थे, Germany, इटली और जापान। तो इस वीडियो में मैं उतना डीपली नहीं जाऊंगी क्योंकि हम हिस्ट्री नहीं पढ़ रहे हैं, ये बस एक introduction वीडियो है, तो इसलिए मैं आप लोगों को Germany की तरफ लेके चलती हूँ। I mean Germany के बारे में बताती हूँ। Germany में एक पार्टी हुआ करती थी जिसका नाम था National Socialist German Workers Party, जिसे Nazi party भी कहा जाता था। और इस पार्टी के लीडर का नाम था Adolf Hitler, जिसे आमतौर पर हिटलर ही कहा जाता है। ये खून खराबे और अत्याचार के लिए बहुत ज़्यादा फेमस था। इसने पूरी Germany में अपनी मनमानी चला रखी थी। आज भी अगर कोई हमारे आसपास ऐसा व्यक्ति मिल जाता है जो अपनी मनमानी चलाता रहता है या फिर बहुत खड़ूस जैसा बिहेव करता है तो हम उसे हिटलर कहते हैं। आपने कहीं ना कहीं सुना ही होगा या आप ही किसी को हिटलर बोलते होगे। अगर ऐसा है तो आप सब मुझे बताइएगा ज़रूर कि आप किससे हिटलर कहते हो और क्यों कहते हो। अब देखिए, हिटलर एक ऐसी मानसिकता वाला इंसान था जो ये सोचता था कि जर्मन सुपेरियर है, मतलब उनसे ज़्यादा महान, उनसे ज़्यादा बड़ा या फिर उनसे ज़्यादा ऊंचा कोई है ही नहीं। उसे ऐसा लगता था कि जर्मन्स पैदा ही होते हैं पूरे वर्ल्ड पर रूल करने के लिए। उसके मन में ज्यूज यानी यहूदियों के लिए एक तरह की नफरत की भावना थी। अब ये ज्यूज कौन थे? तो आप ऐसे समझ सकते हो कि ज्यूज एक तरह की कम्युनिटी थी जो Germany में रहती थी और हिटलर इन ज्यूज यानी यहूदियों को बहुत नीचा समझता था। हिटलर उन लोगों को ह्यूमन ही नहीं समझता था। उसके हिसाब से तो ज्यूज को ना तो फ्रीडम का हक है और ना ही जीवन जीने का। Germany में रहने वाले सारे ज्यूज को पहले उसने कैद करवा दिया, फिर मरने के लिए कंसंट्रेशन कैंप में भेज दिया। कंसंट्रेशन कैंप एक ऐसा कैंप होता था जहां एक छोटे से चैम्बर में हजारों की संख्या में लोगों को भेड़ बकरियों की तरह ठूस दिया जाता था। उनको वहां इतना टॉर्चर किया जाता था कि फाइनली वे सब मर जाते थे। ये तो थी एक ब्रीफ हिस्ट्री हिटलर और उसके आतंक के बारे में। अगले वीडियो में हम लोग इस चैप्टर के मेन स्टोरी को देखेंगे। तब तक के लिए stay connected and keep watching.